क्या आप जानते हैं कि आपके मूत्र का रंग आपके स्वास्थ्य के बारे में कुछ बता सकता है? मूत्र का रंग इस आधार पर बदल सकता है कि आप कितना पानी पीते हैं, आप क्या खाते हैं, या जो दवाएँ आप लेते हैं, लेकिन ये परिवर्तन एक स्वास्थ्य स्थिति का संकेत भी हो सकते हैं जिन्हें चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता होती है। चलो इसे तोड़ देते हैं। एक, पीला या पारदर्शी पीला। इसका मतलब है कि आप अच्छी तरह से हाइड्रेटेड हैं और पर्याप्त पानी पी रहे हैं। दो, गहरा पीला। ये संकेत दे सकता है कि आप थोड़े निर्जलित हैं। अपने तरल पदार्थ का सेवन बढ़ाने से रंग को हल्का करने में मदद मिलनी चाहिए। तीन, नारंगी। यह निर्जलीकरण का संकेत हो सकता है, या गाजर या बीट्स जैसे बीटा कैरोटीन में कुछ दवाओं या खाद्य पदार्थों के कारण हो सकता है। कुछ मामलों में ये यकृत की स्थिति का संकेत भी दे सकता है। चार, गुलाबी या लाल। ये रंग मूत्र में रक्त की उपस्थिति के कारण हो सकता है, जो मूत्रपथ के संक्रमण, गुर्दे की पथरी या अधिक गंभीर चिकित्सा स्थिति का संकेत हो सकता है। हालाँकि, ये कुछ खाद्य पदार्थों, दवाओं या रंगों के कारण भी हो सकता है। यदि आप इस रंग को नोटिस करते हैं, और यह आपके द्वारा उपभोग की गई किसी चीज़ से नहीं है, तो स्वास्थ्य देखभाल प्रदाता को देखना महत्वपूर्ण है। पाँच, भूरा। ये हेपेटाइटिस या सिरोसिस जैसे यकृत विकारों का संकेत दे सकता है, या ये कुछ दवाओं, खाद्य पदार्थों या यहाँ तक कि तीव्र व्यायाम का परिणाम हो सकता है जिससे मांसपेशियों के ऊतकों का टूटना होता है। छह, हरा या नीला। कुछ दवाएँ, चिकित्सा परीक्षणों में उपयोग किए जाने वाले रंजक और कुछ खाद्य पदार्थ मूत्र को हरा या नीला दिखाई दे सकते हैं। हालाँकि, कुछ दुर्लभ मामलों में यह एक चिकित्सा स्थिति का संकेत हो सकता है। आपके मूत्र का रंग क्या है? हमें टिप्पणियों में बताएँ।